Hello friends, this is Sheela. आज हम बात करेंगे HTET के बारे में, विस्तार से बात करेंगे Haryana टेट का जो एग्ज़ाम है उसके बारे में। आप यदि Haryana से या आसपास के राज्यों से हैं या देश भर में कहीं से भी हैं, लेकिन यदि आप Haryana में जॉब प्राप्त करने के इच्छुक हैं तो HTET क्वालिफाई करना होगा, क्योंकि CTET को ये मानते नहीं हैं। HTET का लेवल अच्छा आता है, यानी कि HTET में जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो एक अच्छे लेवल के पूछे जाते हैं। सेवन सिस्टर्स या साउथ को छोड़कर, साउथ के कुछ स्टेट को छोड़कर जो Haryana का पेपर आता है वो अदर जो स्टेट है, इसके जितने भी आसपास के स्टेट है उन सबसे हाई लेवल के क्वेश्चन HTET में ही पूछी जाती हैं। या आप ये बोलो कि Haryana के अंदर जो टेट होता है उसमें आप ये जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं अच्छे लेवल के होते हैं। बाकी अगर आप यूपी या DSSSB इनके आप देखोगे तो उनका इतना हाई लेवल नहीं होता। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हम HTET PGT economics syllabus 2023। यहाँ पर हम डिस्कस करेंगे इकोनॉमिक्स के सिलेबस को। तो देखिए, सबसे पहले पूछा गया है कि जो फर्स्ट है, फर्स्ट ये है कि इकोनॉमिक्स का मीनिंग क्या है, उसकी डेफिनेशन क्या है। आप पढ़ते हो ना, जैसे ही आप पेज खोलते हो स्टार्टिंग में, मान लिया जाए कि आप इलेवेंथ में जाते हो तो इलेवेंथ में जब आप माइक्रो इकोनॉमिक्स पढ़ते हो तो माइक्रो इकोनॉमिक्स के स्टार्टिंग में ही इकोनॉमिक्स का जो है वो मीनिंग दिया होता है, उसकी डेफिनेशंस दी होती हैं, जैसे कि एडम स्मिथ की है, मार्शल की है, रॉबिन्सन की है। तो ये सारी डेफिनेशन आपको करनी है। फिर आप इकोनॉमिक्स का क्या स्कोप है, इकोनॉमिक्स की प्रॉब्लम्स क्या हैं, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी कराओ क्या है। ये प्रॉब्लम्स में आप क्या प्रॉब्लम में क्या पढ़ोगे आप कि कहाँ पर उत्पादन करना है, किसके लिए करना है, कितना करना, तो ये सारी प्रॉब्लम है। तो उसके बाद हम बात करेंगे, हम करते हैं, मैंने इसको एक तरीके से डिवाइड कर दिया है क्योंकि जो आप सिलेबस देखोगे तो उसमें डिवीजन नहीं है, मिक्सअप सा है। तो हम हम बात करते हैं माइक्रो इकोनॉमिक्स की। माइक्रो इकोनॉमिक्स में वही माइक्रो इकोनॉमिक्स की जो कुछ डेफिनेशंस आपको मिलेंगी, माइक्रो इकोनॉमिक्स का नेचर क्या है, स्कोप क्या है, लिमिटेशन क्या है। तो ये जो फर्स्ट चैप्टर है आपका इलेवेंथ क्लास में, वहीं से पढ़ लेना, वहीं से हो जाएगा ये वाला टॉपिक। फिर इकोनॉमिक प्रॉब्लम, सेंट्रल प्रॉब्लम कौन कौन सी है इकोनॉमी की, प्रोडक्शन पॉसिबिलिटी करो क्या, इनकी पीपीसी क्या है, इसकी एप्लीकेशंस क्या है। फिर आगे इन्होंने डिवाइड कर दिया कि जो हमारी इकोनॉमी है, types of economy, capitalist economy होती है, उसकी क्या क्या फीचर्स हैं, कैपिटलिस्ट इकोनॉमी की यही पूछी जाएंगी, मिक्स्ड इकोनॉमी की क्या फीचर्स हैं, सोशलिस्ट इकोनॉमी की क्या फीचर्स हैं। फिर उसके बाद अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, जैसे ही आप पीपीसी करोगे ना तो अपॉर्चुनिटी कॉस्ट भी आपका वहीं से कवर हो जाएगा, क्योंकि आप जानते हैं ना सेकंड, सेकंड बेस्ट अल्टरनेट को ही आप क्या बोलते हो, अवसर लागत बोलते हो।
उसके बाद आता है कंज्यूमर बिहेवियर। कंज्यूमर बिहेवियर में आप क्या क्या पढ़ते हो? कंज्यूमर बिहेवियर के अंदर आप पढ़ते हो एक कार्डिनल पढ़ते हो, एक ऑर्डिनल पढ़ते हो, रिवील्ड प्रेफरेंस थ्योरी पढ़ते हो। तो इसका कुछ पार्ट आगे चला गया है तो वो उसको सेकंड उसकी बजाय आप इसी में उसको कवर कर लेना, ठीक है, वो नेक्स्ट पेज पर आपको मिलेगा। यूटिलिटी में कार्डिनल यूटिलिटी, कार्डिनल यूटिलिटी के अंदर आप जैसे इक्वी मार्जिनल यूटिलिटी है, यूटिलिटी जो सिंपल जो कार्डिनल यूटिलिटी है उसकी क्या फीचर्स, यानी कि जो अजम्पशन है ना वो कौन सी कौन सी हैं, इक्विलिब्रियम कहाँ पर होगा कंज्यूमर का, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर पढ़ चुके होगे। ऑर्डिनल में आप सारा इंडिफरेंस करो करके जाओगे, क्योंकि इसमें कंप्लीट कंप्लीट इंडिफरेंस करो पूछा गया है, और ये जो कंप्लीट इंडिफरेंस करो ये आपको करना है जो आपकी एमए की बुक्स है, ठीक है, आपको यूजी और जो इलेवन ट्वेल्थ है वहाँ से इसको नहीं करना। सिंपल बेसिक के लिए पढ़ सकते हो, लेकिन आपको मेन इसको करना पड़ेगा पीजी से। उसके बाद वही है कि इंडिफरेंस करो की करेक्टरिस्टिक्स क्या है, इंडिफरेंस करो क्या है, उसकी एप्लीकेशन क्या है, कंज्यूमर इक्विलिब्रियम यानी कि कार्डिनल में कहाँ पर होगा, ऑर्डिनल में कहाँ पर होगा, एमआरएस। उसके बाद आता है demand analysis, law of demand क्या है, नॉर्मल गुड्स क्या है, इंफीरियर गुड्स क्या है, गिफिन गुड्स क्या है, इनकी सब की डेफिनेशन आपको पता होनी चाहिए। डिटर्मिनेंट्स, लॉ ऑफ डिमांड जो है इसको निर्धारित करने वाले कौन कौन से फैक्टर हैं, और जो exceptions of law of demand, जब डिमांड करो तो आप सभी जानते हो कि डाउनवर्ड स्लोप होता, लेकिन कुछ केस ऐसे होते हैं जहाँ पर ये अपवर्ड होता, तो वह करे कि वो एक्सेप्शन कौन कौन से हैं। फिर उसके बाद प्राइस, इनकम और सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट ये करोगे। हिक्स, ये सारे के सारे आप कर सकते हो। देखो ये जो मैंने आपको बताया था ना कि नेक्स्ट पेज पर मिलेगा, तो यहाँ से लेकर और ये यहाँ तक इसको उसी यूनिट उसी के अंदर आप डाल लेना कंज्यूमर बिहेवियर में ही, क्योंकि प्राइस इफेक्ट हो गया, इनकम इफेक्ट हो गया, इंडिफरेंस करोगे तो ही है, सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट, हिक्स, स्लस्की और रिवील्ड प्रेफरेंस थ्योरी, ठीक है। रिवील्ड प्रेफरेंस थ्योरी जो है वो किसने दी है, सैमुअल्सन ने दी है। उसके बाद आप करोगे इलास्टिसिटी डिमांड, ठीक है। इसमें इसकी डिग्री कौन कौन से है, जैसे आप पढ़ते हो ना कि जीरो है, एक है, वन है, ग्रेटर देन वन है, ग्रेटर देन वन है, लेस देन वन है, तो ये सारी चीज़ें आप यहाँ पर करोगे। इसके टाइप्स, जो इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड हो कितने टाइप की, income elasticity, price elasticity, cross elasticity है। इसकी मेजरमेंट इलास्टिसिटी ऑफ डिमांड की क्या क्या इसकी इंपॉर्टेंस है, यूजीज क्या है, uses importance of price and income elasticity, ठीक है ना। इन्होंने बता रखा है कि प्राइस इलास्टिसिटी वाले के और जो इनकम इलास्टिसिटी है उनकी क्या बताओ आप, इंपॉर्टेंस बताओ, तो ये आपको करना। उसके बाद आता है रेवेन्यू वाला, ठीक है। रेवेन्यू का कंसेप्ट, रेवेन्यू है क्या, ठीक है। और जैसे इसमें आप पढ़ोगे T R, A R, M R, फिर इन सब का क्या देखोगे, रिलेशनशिप देखोगे, टी आर का ए आर, एम आर, इनके सारे जो फॉर्मूले वो सारे आप करके जाओगे।
फिर आती है मार्केट। मार्केट में आता परफेक्ट कंपटीशन आता, आपका मोनोपोली आता, मोनोपोलिस्टिक कंपटीशन आता, ओलिगोपोली आता। और इसमें एक ये नई थ्योरी ऐड है, फूड अवेलेबिलिटी डिक्लाइन थ्योरी, ठीक है। ये जो अमर्त्य सेन है ना, उनके द्वारा दी गई है। और फूड अवेलेबिलिटी डिक्लाइन थ्योरी के अंदर ये है कि जो किसी चीज़ की डिमांड ज़्यादा है और सप्लाई कम है, डिमांड ज़्यादा सप्लाई कम, किसकी फूड की बात कर रहे हैं तो उन्हीं की बात ये यहाँ पर हो रही है। तो अमर्त्य सेन ने इसको दिया था, इस थ्योरी को थोड़ा सा पढ़ लेना। उसके बाद आप देखो यहाँ पर पूछा गया है कि इनकी सबकी फीचर्स परफेक्ट कंपटीशन की, मोनोपोली, मोनोपोलिस्टिक और ओलिगोपोली की। अब जितने भी मॉडल हैं, models of oligopoly, Cournot model, Bertrand model, तो ये सारे के सारे आपने करके जाने हैं। और डियोपोली के बारे में भी आपने पढ़ना है। तो ओलिगोपोली और डियोपोली के जो मॉडल्स हैं तो ये आपको ना यूजी में मिलेंगे ना इलेवन ट्वेल्थ में मिलेंगे, तो ये सारा आपको कवर करना पीजी की बुक से। उसके बाद हम बात करते हैं मैक्रो इकोनॉमिक्स की। मैक्रो इकोनॉमिक्स में सेम पहला वही चैप्टर आपको करना कि नेचर क्या है, स्कोप क्या है, लिमिटेशंस क्या है, स्टॉक क्या, फ्लो क्या है। उसके बाद आता है सर्कुलर फ्लो ऑफ इनकम। जानते हैं ना कि रियल फ्लो होता है, एक मॉनेटरी फ्लो होता है। जब हम रियल फ्लो की बात करते हैं तो इसका मतलब क्या होता है, देखिए यहाँ पर एक हाउस होल्ड होता है, एक प्रोड्यूसर सेक्टर होता है, ये इसको क्या देता है, हाउस होल्ड इसको फैक्टर सर्विस प्रोवाइड करवाता है, फैक्टर सर्विस, और उसके बदले में ये इनको गुड्स एंड सर्विसेज प्रोवाइड करवा देता है, ठीक है ना। यानी कि जब वस्तु और सेवाएं, जब हम किसी के पास काम करें उसके बदले में यदि हम हमें वो सामान प्रोवाइड करवा दे, कोई भी गुड्स प्रोवाइड करवा दे, तो वो होता है हमारा रियल। मॉनेटरी में क्या है कि हमने काम किया, हमने यहाँ पर फैक्टर सर्विस दी, और जो फैक्टर सर्विस यहाँ पर दी उसके बदले में जैसे हमने लैंड लिया दिया इनको फैक्टर के रूप में, लेबर, कैपिटल, एंटरप्रेन्योर और लैंड लेबर कैपिटल, तो लैंड को क्या मिलेगा, इंटरेस्ट मिलेगा, रेंट मिलेगा, और जो लेबर है उसको वेज मिलेगा, के को क्या मिलेगा, रेट ऑफ इंटरेस्ट मिलेगा, और जो एंटरप्रेन्योर है उसको प्रॉफिट मिलेगा। तो जब पैसे की फॉर्म में जाएगा तो वो क्या कहलाएगा, मॉनेटरी फ्लो कहलाएगा। ऐसे जब तीन सेक्टर की बात करोगे तो यानी कि तीन सेक्टर में कौन होगा, हाउस होल्ड होगा, प्रोड्यूसर होगा और एक गवर्नमेंट होगा। उसके बाद फोर्थ सेक्टर की जब हम बात करते हैं तो ये क्या आ जाएगा, रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड आ जाएगा, यानी कि जो हम फॉरेन कंट्रीज की जब हम बात करेंगे, उनके इन्वॉल्वमेंट के, एक्सपोर्ट इंपोर्ट की जब हम बात करेंगे, तो जब तक तीन सेक्टर हैं वहाँ तक आपकी क्या रहेगी, क्लोज इकोनॉमी रहेगी। तुम पढ़ते हो तो ट्वेल्थ में भी हैं विड्रोल्स और इंजेक्शंस क्या है इनकी, तो मैंने YouTube पर इको गुरु इकोनॉमिक्स क्लासेज यानी कि इको गुरु इकोनॉमिक्स क्लासेज करके चैनल है, वहाँ पर ये सारी की सारी वीडियो अपलोड है। ये सारी की सारी real flow, monetary flow, three sector, four sector, withdrawals क्या है, इंजेक्शन क्या है, तो ये सारी चीज़ें दी हुई हैं। और नहीं तो अगर आपको नहीं मिले तो आप इस नंबर पर nine four six eight double zero eight nine double zero पर क्या कर सकते हो, मैसेज कर सकते हो।
उसके बाद आता है यानी कि विड्रोल्स और इंजेक्शन। विड्रोल्स का मतलब है जब इनकम कम कर दी जाए, जैसे आप ना एक सर्कुलर सर्कल होता है ऐसे, तो इसको ब्रेक करने के लिए तो विड्रोल करना पड़ेगा या फिर इंजेक्ट करना पड़ेगा, तो विड्रॉ करो या फिर इंजेक्ट करो। तो इसमें देखोगे विड्रोल में जैसे सेविंग है, सेविंग अगर हमारी हम ज़्यादा सेव करते हैं तो इनकम हमारी आगे कम बढ़ पाएगी, तो ये विड्रोल के अंदर आ जाएगा। ऐसे ही जो इम्पोर्ट है वो वो हमारे विड्रोल के अंदर आ जाएंगे। जैसे इंजेक्शन में आपका इन्वेस्टमेंट आ जाएगा, तो ये सारी चीज़ें आपको करना है। उसके बाद आता है नेशनल इनकम, ठीक है। नेशनल इनकम का कंसेप्ट क्या है, नेशनल इनकम है क्या, फिर इनकम मेथड है ना तीन, प्रोडक्ट मेथड, एक्सपेंडिचर मेथड और आपका एक इनकम मेथड। तो ये सारे, ये तीनों मेथड आपको करने हैं, क्या क्या इनकी ड्रॉबैक्स हैं, क्या क्या इनकी फीचर्स हैं, ये सारी। उसके बाद national income accounting, national income accounting आपको करके जाना है। नेशनल इनकम अकाउंटिंग अपने आप हो जाएगा जब पूरा नेशनल इनकम वाला चैप्टर पढ़ोगे। फिर ये आएगा नॉमिनल नेशनल इनकम क्या है, रियल जीडीपी क्या है, जीएनपी डिफ्लेटर क्या है, तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है, इनके सारे फॉर्मूले आपको करके जाने हैं। फिर आ जाएगा आपका, यानी कि ये बात करें यहाँ पर केन्स की और क्लासिकल की, एग्रीगेट डिमांड की बात करोगे, एग्रीगेट सप्लाई की बात करोगे, एग्रीगेट डिमांड एग्रीगेट सप्लाई किस में, क्लासिकल अप्रोच में करोगे, केन्स की अप्रोच में करोगे, तो एडी और एएस वहाँ पर कर लोगे आप। दूसरा जो नीचे दिया हुआ ना यहाँ पर, ये वाला दिया हुआ कंजम्पशन हाइपोथेसिस, कंजम्पशन हाइपोथेसिस में कौन कौन से करोगे, एक आपका है आपका साइकोलॉजिकल लॉ ऑफ कंजम्पशन, उसके बाद एब्सोल्यूट इनकम हाइपोथेसिस, उसके बाद है रिलेटिव, उसके बाद permanent, absolute relative permanent life cycle hypothesis. तो ये सारी की सारी जो थ्योरीज हैं, चार पांच जो थ्योरी हैं, वो आपको सारी की सारी इसके अंदर करके जानी है। ये आपको बीए में या फिर आपको ये उसमें नहीं मिलेगा इलेवन ट्वेल्थ में। अगर किसी ने बीए ऑनर्स की हुई है तो हो सकता है कि उसने ये चीज़ें पढ़ी हो, लेकिन सिंपल बीए करने वाले ने ये या फिर सिंपल जो मतलब इलेवन ट्वेल्थ में ये चीज़ें नहीं हैं, ये आपको पीजी से ही करनी पड़ेंगी। ऐसे ही जब हम कंजम्पशन हाइपोथेसिस की बात करेंगे तो वहीं पर आप कर लोगे कि एपीसी क्या है, ठीक है, एपीसी क्या है, एमपीसी क्या है, एपीएस क्या है, एमपीएस क्या है, तो ये सारी चीज़ें कर चुके होगे आप। उसके बाद जब इन्वेस्टमेंट वाला चैप्टर हम करेंगे तो वहाँ पर मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल वहीं पर कर लेंगे। तो जो मार्जिनल एफिशिएंसी ऑफ कैपिटल है ये इन्वेस्टमेंट वाले चैप्टर में चला जाएगा, ठीक है, आगे दिया होगा कहीं ना कहीं। तो ये जो एमईसी है, supply price, prospective yield, supply price वो प्राइस होते हैं जब हम एक नई मशीन को परचेज करते हैं, ठीक है, जो पुरानी है उसकी बात नहीं कर रहे, जो हम नई मशीन परचेज करेंगे उसकी जो कीमत होगी सप्लाई प्राइस कहलाएगी। प्रोस्पेक्टिव यील्ड का मतलब यहाँ पर क्या है कि जब हम एक मशीन परचेज करते हैं और उसका यूज करते रहते हैं तो उसके वो जितने सालों तक हमने यूज की है उसके ऊपर हम जो हमें रिटर्न मिलेगा वो हमारा प्रोस्पेक्टिव यील्ड कहलाएगा। तो इस पूरे पोर्शन को आप डाल दोगे कहाँ पर, इसको आप डाल दोगे जब इन्वेस्टमेंट वाला चैप्टर करोगे तो वहाँ पर इसको आप कवर करोगे। और ये M P C, A P C, A P S, M P S, ये सारा का सारा कंजम्पशन वाला जब पोर्शन करोगे तो वहाँ पर ये कवर हो जाएंगे। और जो ये वाला है, आप कर रहे हो determine, determination of output and employment, ये जो इन्फ्लेशनरी गैप है ये भी यहीं पर कर लोगे। इन्फ्लेशनरी गैप का मतलब क्या है, जब एग्रीगेट डिमांड ग्रेटर देन है एग्रीगेट सप्लाई से, ठीक है ना, तो इन्फ्लेशनरी गैप कहलाएगा। ये डायग्राम आपने पढ़ा होगा ना कि ये एग्रीगेट सप्लाई है और ये एग्रीगेट डिमांड है। यदि एग्रीगेट डिमांड इंक्रीज हो जाती है, ए डी से ए डी डैश हो जाती है, तो ये जो डिफरेंस होगा ये इन्फ्लेशनरी गैप को दिखाएगा। ऐसे ही फिर डिफ्लेशनरी में नीचे की तरफ आ जाता है, तो दोनों ही करने हैं आपको कि इन्फ्लेशनरी गैप क्या। अब वो करें कि जो ये एक्सेस कंट्रोल करना, डेफिसिट डिमांड का मतलब होता है जब डिमांड कम है और सप्लाई ज़्यादा, एक्सेस डिमांड का मतलब होता है जब डिमांड ग्रेटर देन सप्लाई है, तो इनको कैसे हम कंट्रोल करेंगे, ठीक है ना। कैसे भाई डिमांड सप्लाई ज़्यादा नहीं होनी चाहिए, इसके लिए हम क्या करेंगे, हमें डिमांड को बढ़ाना पड़ेगा। डिमांड ज़्यादा है तो यहाँ पर हमें सप्लाई को बढ़ाना पड़ेगा, तो ये चीज़ें। फिर उसके बाद हम करेंगे इसी के अंदर, इसी के अंदर नहीं, ये अलग से एक टॉपिक होता है, मॉनेटरी पॉलिसी क्या है, फिस्कल पॉलिसी क्या है और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी क्या है। तो ये तीनों पॉलिसी आपको करनी है। करंट में क्या सिनेरियो है इनका, जैसे फॉरेन ट्रेड पॉलिसी तो से तो करंट का भी वो पूछ लेगा, तो मॉनेटरी पॉलिसी आप सभी जानते हो आरबीआई की है। तो जो रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है पूरा आपको पढ़ के जाना। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में जो मॉनेटरी पॉलिसी है ना उसकी वो सारी आपको करनी है। मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी के बारे में आपको जानना है और जो C R R, S L R, जो करंट की सारी की सारी रेट आपको ये करनी है। ऐसे ही जो फिस्कल पॉलिसी, जो गवर्नमेंट का बजट एक तरीके से होता है कि गवर्नमेंट कहाँ पर खर्च करेगी और कहाँ से गवर्नमेंट की रेवेन्यू होगी, तो ये सारी चीज़ें आपको करनी है। और फॉरेन ट्रेड पॉलिसी से रिलेटेड जो भी मतलब होगा वो भी आपको करंट से रिलेटेड सारी चीज़ें यहाँ पर करनी पड़ेंगी। जैसे इन्वेस्टमेंट मल्टीप्लायर है ना, मैंने आपको बताया था कि ये खाली इन्वेस्टमेंट पूछ रखा है, ठीक है ना, वो इन्वेस्टमेंट वाले चैप्टर में एम ई सी और प्रोस्पेक्टिव सप्लाई प्राइस, तो इन्वेस्टमेंट वाला चैप्टर आपको कंप्लीट करना। अब ये मल्टीप्लायर की बात करें तो मल्टीप्लायर का मीनिंग क्या है, ठीक है, आप सभी जानते हो कि इन्वेस्टमेंट में चेंज होने से इनकम में जो चेंज आएगा वो मल्टीप्लायर कहलाएगा, ठीक है ना। और फिर आप जानते हो कि एमपीसी का और मल्टीप्लायर का क्या रिलेशन है, one upon one minus M P C, आप पढ़ते हो इन दोनों का नेगेटिव रिलेशन है। फिर एमपीएस का भी आपको बताना पड़ेगा क्योंकि ये होता है वन अपॉन में एमपीएस, तो इसका इसके साथ कैसा, अच्छा एमपीसी के साथ इसका पॉजिटिव रिलेशन है और एमपीएस के साथ इसका नेगेटिव रिलेशन है मल्टीप्लायर का। तो ये चीज़ करोगे तो इसमें फॉरवर्ड बैकवर्ड दोनों तरीके का मल्टीप्लायर आपको पढ़ना है। फॉरवर्ड का मतलब होता है कि ये एग्रीगेट सप्लाई है आपकी, ये एग्रीगेट डिमांड होती है। यदि डिमांड बढ़ जाए इतनी, ठीक है ना, डिमांड आपकी इतनी इंक्रीज हुई, लेकिन देखिए यहाँ से अगर आप देखोगे तो जो आपका फॉरवर्ड, ठीक है ना, यहाँ पर डिमांड थोड़ा सा बढ़ा, लेकिन सॉरी देखो दोबारा बताती हूँ आपको कि जो मल्टीप्लायर होता है ना वो होता है ये वाला कि इन्वेस्टमेंट में चेंज होने से इनकम में जो चेंज आएगा। तो यहाँ पर डिमांड कैसे बढ़ी थी, ये एग्रीगेट सप्लाई थी आपकी और ये आपकी एग्रीगेट डिमांड है, ये सी प्लस आई है जब केन्स का पढ़ोगे तो सी शॉर्ट रन में चेंज नहीं होता तो आई में चेंज होता ना, इसलिए इन्वेस्टमेंट आपका सिर्फ इतने से बढ़ेगा और इनकम आपकी इतने से बढ़ जाएगी, ठीक। ये होता फॉरवर्ड, और जब ये डाउन आएगा तो इससे उल्टा होगे तो ये बैकवर्ड हो जाएगा। तो ये मल्टीप्लायर वाला चैप्टर आपको अच्छे से करना। फॉरेन एक्सचेंज रेट, पहले क्वेश्चन आता था फॉरेन एक्सचेंज रेट से, लेकिन ये मेंशन नहीं था भाई क्या पूछा जाएगा, ये मैंने सारा करवाया हुआ। तो फॉरेन एक्सचेंज रेट का मीनिंग क्या है, आपको छोड़कर, आप यदि इंडिया के रुपए को छोड़कर बाकी हमारे लिए तो सारा ही फॉरेन एक्सचेंज है, चाहे आप यूएस का लो चाहे कनाडा का लो कहीं का भी लो, ठीक है ना। तो ये सारे के सारे हमारे लिए क्या है, फॉरेन एक्सचेंज है। फिर फॉरेन एक्सचेंज रेट का मतलब क्या होता है, जब हम एक अपनी करेंसी को दूसरे करेंसी किस रेट पर बदल बदल रहे हैं, जैसे एक डॉलर की कीमत है, मान लिया जाए कि एटी रुपीज़, तो ये एक्सचेंज रेट हो जाएगी। एक्सचेंज रेट की जो थ्योरीज हैं, ठीक है, वो आपको करनी है, जैसे परचेजिंग पावर पैरिटी है, मिंट, मिंट वाली जो थ्योरी है, बैलेंस ऑफ पेमेंट आपको करना है, बैलेंस ऑफ पेमेंट के कंपोनेंट्स आपको करने हैं सारे, डिसइक्विलिब्रियम इन बीओपी, ठीक है, ये आपको करना है। बी कंपोनेंट्स में आ जाएंगे आपका करंट अकाउंट, कैपिटल अकाउंट। यहाँ तो कभी भी ऐसा हुआ है नहीं कि यहाँ से क्वेश्चन ना पूछे, बस ये मेंशन कर दिया आपकी बात, ठीक है। तो इसके मेथड कौन कौन से हैं कंट्रोल करने के बीओपी के, और इकोनॉमिक जो BOP in economic plans, economic plan के लिए क्या, इकोनॉमिक प्लानिंग क्या है इसके लिए, और बैलेंस ऑफ ट्रेड क्या है, क्योंकि जो बैलेंस ऑफ ट्रेड और बैलेंस ऑफ पेमेंट का ही एक पार्ट होता है। तो उसके बाद आता बजट। बजट आपको बहुत अच्छे से करके जाना, चाहे बजट हो और चाहे फिर सर्वे हो, दोनों को ही आप अच्छे से करना। इसमें क्या बोला गया, इसमें क्या बोला गया, ये अलग अलग, फिर इसका मीनिंग क्या है बजट का, इसके ऑब्जेक्टिव क्या हैं, इसका स्ट्रक्चर क्या है, बजट के अंदर जो रिसिप्ट्स होती हैं और पेमेंट होती हैं, यानी कि रिसिप्ट्स हो गई, एक्सपेंडिचर हो गई, तो सारी चीज़ें आपको करनी। फिर उसके बाद ये बता रहे हैं आपको ऑब्जेक्टिव स्ट्रक्चर हो गया, बजट डेफिसिट, ठीक है, बजट डेफिसिट उसका मीनिंग क्या है, बजट डेफिसिट टाइप जैसे आप पढ़ते हैं ना फिस्कल डेफिसिट, रेवेन्यू डेफिसिट, अच्छा वो प्राइमरी डेफिसिट, तो ये सारे आपको उसकी मेजरमेंट और डेफिसिट बजट बजटिंग क्या है और बैलेंस बजट क्या है, तो यानी कि जो बजट वाला है वो सारा ही आपको करना है। उसके बाद आता है स्टेटिस्टिक्स। स्टेटिस्टिक्स में ये करोगे आप कि सोर्स ऑफ डेटा, जैसे प्राइमरी डेटा होता है, सेकेंडरी डेटा होता है, जो मेथड कौन कौन से हैं, जैसे आप इंटरव्यू से, इंटरव्यू दो, इंटरव्यू के द्वारा आप डेटा कलेक्ट कर सकते हो, ठीक है। और क्या कर सकते हो, सोर्स ऑफ डेटा में आपको पता चल गया, प्राइमरी सेकेंडरी डेटा के बारे में पढ़ोगे। और जो डेटा कलेक्शन मेथड है, जैसे सर्वे कर सकते हो, इंटरव्यू कर सकते हो, फोकस ग्रुप से आप, एक्सपेरिमेंट से, डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन से, तो इन चीज़ों से आप डेटा को कलेक्ट कर सकते हो। एनएसएसओ के बारे में पढ़ोगे, सेंसस जो है इंडिया की, ठीक है, उसके बारे में पढ़ोगे। अभी तो आप 2011 की सेंसस के बारे में उसी को कंसीडर करोगे। और नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे जो है ना, ये आपको बहुत अच्छे से करके जाना है, ठीक है। यहाँ से सेंसस से भी नहीं पूछता, इससे पूछता वो क्वेश्चन। तो <coughs> इसमें जो एनएसएसओ है, आप इसको पता कि एनएसएसओ जो है नेशनल सैंपल सर्वे ऑर्गेनाइजेशन, ये कब आया था, 1950 में आया था, ठीक है। और उसके बाद आप देखोगे कि एनएसएसओ को और सीएसएसओ को एक साथ मर्ज कर दिया गया है, ठीक है। एनएसएसओ सीएसएसओ को क्या है, एक साथ मर्ज कर दिया गया है। और इसको फिर जो एनएसएसओ को सीएसओ में मर्ज कर दिया गया, सीएसओ का मतलब क्या था, सेंट्रल स्टैटिस्टिक्स ऑफिस के साथ, कब, 2019 में। तो अब ये हो गया आपका एनएसओ, नेशनल स्टैटिस्टिकल ऑफिस। ये आपको करना सारा का सारा, ठीक है। उसके बाद आता है डेटा प्रेजेंटेशन की अगर हम बात करें तो डेटा प्रेजेंटेशन में ज्योमेट्रिक फॉर्म्स, यानी कि इसमें बार डायग्राम, अब आपको पता होना चाहिए बार डायग्राम क्या होता है, पाई डायग्राम क्या होता है। ज्योमेट्रिक फॉर्म में जो है वो आपका बार डायग्राम है, पाई डायग्राम है। पहले तो यही पूछ लेगा कि ज्योमेट्रिक फॉर्म में आपको सारे दे देगा ये बार, पाई, हिस्टोग्राम, पॉलीगोन हो जाए, तो आपको पता होना चाहिए कि बार और पाई डायग्राम जो हमारे ज्योमेट्रिक फॉर्म में, और फ्रीक्वेंसी जो डायग्राम है वो हो गया हिस्टोग्राम, पॉलीगोन और ओजाइव। फिर उसके बाद है कि अर्थमेटिक लाइन ग्राफ, जैसे टाइम सीरीज ग्राफ होते हैं, तो ये अलग अलग आपको सारे इनकी, इनका क्या करना आपको, एक तो सारे डायग्राम ना आप निकाल के देख लेना, ये तो कहीं गूगल कर लोगे वहाँ से मिल जाएगा, नहीं तो इलेवन ट्वेल्थ की बुक में अगर आप Haryana बोर्ड से हो तो आपको ये मिल जाएगा शायद ट्वेल्थ में, यदि आप Haryana बोर्ड में शायद ट्वेल्थ में होता है, और जो सीबीएसई है उसमें इलेवेंथ में स्टेट चला जाता है। यहाँ पर तुम्हें सिर्फ दिखाने के लिए बताएगा कि बार डायग्राम ऐसा होता है, इनमें गैप होता है, ठीक है ना। और जो हिस्टोग्राम होता है वो ऐसे मिला हुआ गैप नहीं होता इसमें। और जो अगर आप देखोगे यहाँ पर जो पाई चार्ट होता है, पाई चार्ट होता है ऐसा, ठीक। और जो ओजाई कर्व होता है, कम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन जो है वो होता है इस तरीके का, ठीक है। और भाई और क्या बताएं, हिस्टोग्राम ये हो गया आपका, ये बार डायग्राम हो गया आपका, ये लाइन चार्ट हो गया, ये बार चार्ट, हिस्टोग्राम, ये स्काटर डायग्राम होता है जो ऐसे इस, इस तरीके से होता है।
तो ये तो आपको करना पड़ेगा। ऐसे स्टेट स्टेट अच्छा खासा दिया हुआ है, तो मेजर ऑफ सेंट्रल टेंडेंसी आप पढ़ते हो ना, अर्थमेटिक मीन, हार्मोनिक मीन, ठीक है, geometric mean, mean, median, mode, ये सारी की सारी चीज़ें आपको करके जानी है। मेजर ऑफ डिस्पर्जन में रेंज क्या है, क्वार्टल क्या है, deviation, mean deviation, standard deviation, measure of relative dispersion, ये पहले वाले पोर्शन को छोड़कर, ये सिर्फ इसको छोड़कर, ये वाले आप अगर आप देखोगे तो ये ये भी शायद करवाया हुआ है, नहीं तो अगर आप यहाँ पर अगले से आते हो ना, यहाँ से, ये तो सारा का सारा मैंने उसी चैनल पर जो मैंने स्टार्टिंग में आपको बता, वहीं पर ये सारी चीज़ें करवाई हुई है, तो वहाँ से भी इनको आप कर सकते हो। ये कोरिलेशन इंडेक्स नंबर, ठीक है, तो सारी चीज़ें जैसे स्काल्ट डायग्राम में मैंने बताया ना कि ये स्काल्ट स्काल्ट डायग्राम होता है। फिर इसमें कोरिलेशन में ही आप कार्ल पियर्सन के बारे में, Spearman rank correlation, concurrent deviation method पढ़ोगे। ऐसे फिर इंडेक्स नंबर का मीनिंग क्या है, जो अलग अलग टाइप के हैं, इसके यूज क्या है, ये थ्योरेटिकल पोर्शन है ये सारा का सारा, ठीक है। फिर कंज्यूमर प्राइस इंडेक्स, इसका करंट का पढ़ के जाओगे, consumer price index, wholesale price index, ठीक है। फिर आपका A I C P I N, ठीक, ये पढ़ोगे, all India consumer price index, ठीक है ना, all India consumer price index हो जाएगा ये। Time and factor reversal test, base shifting, ठीक, तो ये सारी चीज़ें आप पढ़ के जाओगे। उसके बाद आती है इंडियन इकोनॉमी। तो स्टेट का अच्छा मतलब पोर्शन है इन्होंने Indian economy on the eve of independence, ठीक है, eve of independence Indian economy कैसी थी, ये आपका इलेवेंथ की बुक में भी वहाँ से कर सकते हो। करेक्टरिस्टिक्स क्या है इंडियन इकोनॉमी की, कैसी हुई है, पिछड़ी हुई है, किस तरीके की है, प्री और पोस्ट, ठीक है ना, जब आप आज़ाद नहीं होते उससे पहले, उसके बाद में जो जैसी जैसी सिचुएशन रही। फिर प्लानिंग के बारे में पढ़ोगे कि प्लानिंग कौन कौन सी, इसका मीनिंग क्या है, फिर प्लानिंग कमीशन क्या है, ठीक है, और करेक्टर्स इसी के अंदर नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल जो उसके बारे में पढ़ोगे आप, और characteristics of Indian economy planning क्या है, ठीक है ना, इंडियन इकोनॉमी जो प्लानिंग हुई है उनकी क्या विशेषताएं, पंचवर्षीय योजनाएं बहुत अच्छे से करके जाना, उनकी क्या सक्सेस रही हैं, क्या फेलियर रहे हैं। ग्रीन रेवोल्यूशन आप करोगे, ठीक है ना, हरित क्रांति के बारे में आप पढ़ोगे, और ग्रीन रेवोल्यूशन के अंदर तो अगर आप पढ़ोगे तो इसके अंदर आपको वो सारा का सारा पढ़ना पड़ेगा जो आप एग्रीकल्चर रिफॉर्म्स की जब बात करते हो ना, महलवाड़ी वो वाले, ठीक है, रैतवाड़ी, तो वो वाले, नीति आयोग क्या है, नीति आयोग की क्या क्या रिपोर्ट है, वो सारी करनी है। क्योंकि इसको अगर आप देखना चाहो तो देखो प्लानिंग है, प्लानिंग कब से अगर आप देखोगे 1950 में आपका ये आ गया था, क्या नाम है, प्लानिंग कमीशन आ गया था, ठीक, 1950 में। 1951 में आपकी पंचवर्षीय योजनाएँ शुरू हो गई थी। उसके बाद आपने देखा कि उन्नीस सौ बावन में, 1952 में नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल बन गई थी, जो इनको फाइनलाइज करती थी पंचवर्षीय योजनाओं को। फिर उसके बाद ये जितनी भी बारह पंचवर्षीय योजना रही सारी की सारी वो जो प्लानिंग कमीशन कन्वर्ट हो गया नीति आयोग में वो। उसके बाद आता है न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स, ठीक है। न्यू इकोनॉमिक रिफॉर्म्स में क्या उन्नीस सौ इक्यानवे का जो एलपीजी है, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन है, तो इसमें सारी चीज़ें आ जाएंगी। डिसइन्वेस्टमेंट कब शुरू हुआ, लिबरलाइजेशन का मतलब क्या है, प्राइवेटाइजेशन का मतलब क्या है, गवर्नमेंट के अंडर कितनी इंडस्ट्री है, प्राइवेट सेक्टर के पास कितनी है, सारे। पॉवर्टी के टाइप क्या हैं, जैसे रिलेटिव पॉवर्टी, एब्सोल्यूट पॉवर्टी, तो हमने जो डेटा है पॉवर्टी से रिलेटेड वो कौन कौन सी इससे रिलेटेड कमेटी बनी है, कौन कौन से पॉवर्टी से रिलेटेड प्रोग्राम बनाए गए हैं, ये सारे। रूरल डेवलपमेंट भी आ गया कि various programme of rural development, rural development से रिलेटेड जो जो प्रोग्राम चलाए गए आज तक। एग्रीकल्चर क्रेडिट कहाँ से मिलता है, कोऑपरेटिव बैंक्स कौन से हैं, एग्रीकल्चर मार्केटिंग जो है वो क्या है, नाबार्ड क्या है, तो देखो अच्छा खासा ही है पोर्शन। उसके बाद एम्प्लॉयमेंट का मीनिंग क्या है, टाइप्स ऑफ अनएम्प्लॉयमेंट क्या है, एम्प्लॉयमेंट जनरेशन प्रोग्राम कौन कौन से, तो ये सारी चीज़ें आप करके जाओगे। ऐसे फिर इंफ्रास्ट्रक्चर में आ जाता है कि एनर्जी के बारे में पढ़ो, transport, communication, irrigation, health, financial institution, तो ये सारे आपको करने हैं। सस्टेनेबल डेवलपमेंट के बारे में, ठीक है, जैसे पहले मिलेनियम डेवलपमेंट गोल्स थे, ठीक है ना, डीजी था तो अब एसडीजी है, तो सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है, इसका मीनिंग सस्टेनेबल डेवलपमेंट क्या है, फिर सस्टेनेबल डेवलपमेंट गोल्स क्या है, इसका मीनिंग क्या है, मेजरमेंट क्या है, सस्टेनेबल डेवलपमेंट, इन्वायरमेंट का इसमें क्या रोल है, जितने भी आज तक के इन्वायरमेंट के ऊपर जो जो जहाँ पर भी सम्मेलन हुए हैं, इन्वायरमेंटल पोल्यूशन क्या है, तो ये सारे ये आपको नहीं मिलेंगे ना ट्वेल्थ में, इलेवेंथ में। ग्रॉस डोमेस्टिक प्रोडक्ट जीडीपी का कंसेप्ट बताओ, नेशनल इनकम क्या है, ह्यूमन डेवलपमेंट इंडेक्स जैसे HDI, human poverty index क्या है, पी के एल आई इंडेक्स क्या है, इनके सारे करंट के अभी तेईस का तो आया नहीं, अभी आएगा तो पूछा भी नहीं जाएगा, तो दो हज़ार बाईस वाला ही आप करोगे सबका। जैसे कि अब उसके अंदर आता है सब्जेक्ट रिलेटेड पेडागोजी, ठीक है, जो सब्जेक्ट रिलेटेड पेडागोजी होती है, आप जब कभी अगर आपने दिया हो उसका पेपर DSSSB का, तो वहाँ पर पूछी जाती है। जैसे देखिए यहाँ पर दिया हुआ है क्वेश्चन कि which of the following dominant approach approaches is are following by the theories and practice of teaching learning process, ठीक है, तो वो करेंगे टीचिंग लर्निंग जो प्रोसेस है तो उसमें कौन सी डोमिनेंट अप्रोच है, तो वो करें कि बिहेवियरल मॉडिफिकेशन, प्रॉब्लम सोल्विंग, तो वो करें कि दोनों के दोनों हैं।
उसके बाद आता है which of the following is not correct about the inclusive education. Inclusive education का मतलब है सबको साथ लेकर चलना। तो करें कौन सी ऐसी इसमें से नहीं है, मतलब इनकरेक्ट बताना, नॉट करेक्ट जो करेक्ट नहीं है। It is based on the social model of equality, यानी कि सबने इक्वलिटी अपॉर्चुनिटी की तो बात करें, ठीक है। तो it is about the mounting the confidence among the children, ठीक है, ये भी। It is all about effective learning by the children, by all the children, ये भी। तो it is about the building external strength, ठीक है ना, ये ये गलत है इसमें, और ये इसमें पूछा गया। तो इस तरीके की आपसे पूछेंगे वो। और वही जैसे कि और भी एक क्वेश्चन है, इनको देख लेना आप कि learning of which the following help the child performance perform different activities in their real life. तो मैथमेटिक्स, साइंस और सोशल साइंस, तो ये सारे के सारे ही मतलब उसमें perform different activities in their life, ठीक है। तो ये सारे हेल्प करेंगे बच्चे की, तो ये सारे के सारे आपको आने चाहिए। फिर ये और देख लेना इस तरीके के क्वेश्चन जो है ना आपके जो टीचिंग जो लास्ट में इन्होंने बोला ना कि पेडागोजी, सब्जेक्ट रिलेटेड पेडागोगी को या पेडागोजी को, तो इससे रिलेटेड इस तरीके के क्वेश्चन आएंगे। तो थैंक यू यहाँ तक बने रहने के लिए। आप अच्छे से अपनी तैयारी कीजिए, एक महीना है आपके पास, तो इसमें आपका पेपर जो है ये आसानी से क्लियर हो जाएगा।